हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस video में आज हम करेंगे mock test number 19 Delhi police, Haryana police और DSSSB के लिए। ठीक है, प्रीवियस, अ, जो पेपर हुए हैं उनमें से पूछे गए क्वेश्चंस देखेंगे, इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। इसके साथ ही अगर आप Delhi police और Haryana police के लिए कंप्लीट मॉक टेस्ट खरीदना चाहते हैं, आ, सेम उसी पैटर्न पे जिस पैटर्न पे एग्जाम होने वाला है, तो आप परीक्षा ऐप से खरीद सकते हैं। Delhi police हेड कांस्टेबल हो, कांस्टेबल मिनिस्टीरियल हो, Delhi police कांस्टेबल हो या Haryana police कांस्टेबल हो, इन सभी के लिए मॉक टेस्ट जो है परीक्षा ऐप पे अवेलेबल हैं। और इन्हें खरीदने के लिए आप जो है हमारा TOPPERS40 कोड यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, जिस पे आपको 40% का ऑफ मिलेगा। तो चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, वियतनाम कब स्वतंत्र हुआ? When did Vietnam get independence? 1887, 1945, 1873 या 1950? वियतनाम जो था ये कब स्वतंत्र हुआ था? वियतनाम स्वतंत्र हुआ था 1945 में, 1945 में। ठीक है, अगला देखिए, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब वापस आए? 1913, 1919, 1915 या 1921? When did Mahatma Gandhi return to India from South Africa? तो दक्षिण अफ्रीका से महात्मा गांधी भारत कब आए थे? 9 जनवरी 1915 को। ठीक है, तो 1915 यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, यंग इटली की स्थापना किसने की थी? The Young Italy was formed by. Young Italy की स्थापना कब हुई थी? 1831 में हुई थी। और किसने की थी? जोसेफ मेजिनी ने की थी। ठीक है, जोसेफ मेजिनी ने की थी। नेक्स्ट है, दास कैपिटल का लेखक कौन था? The writer of Das Kapital was. तो दास कैपिटल किसकी बुक्स है? कार्ल मार्क्स की। ठीक है, कार्ल मार्क्स की जो है ये बुक है दास कैपिटल। नेक्स्ट है, प्रथम पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ था? When was the first earth summit held? 1987, 1992, 2002 या 2001? फर्स्ट अर्थ समिट बताना है कि कब हुआ था। तो देखिए पहला पृथ्वी सम्मेलन जो था ये कहाँ पे हुआ था? रियो डी जेनेरियो, ठीक है, ब्राजील में। और कब हुआ था? 1992, 1992 में जो था पहला पृथ्वी सम्मेलन हुआ था। नेक्स्ट देखिए, सही शब्द से रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। नेपाल भारत की डैश दिशा में स्थित है। Nepal is situated in the direction of India. तो नेपाल भारत की किस दिशा में है? उत्तर में है। ठीक है, तो नॉर्थ डायरेक्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगा, नॉर्थ। काली मिट्टी का दूसरा नाम बताना है क्या है? Black soil is also called.
तो काली मिट्टी को किस नाम से जानते हैं? रेगुर मिट्टी के नाम से जाना जाता है, तो रेगुर जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, wait, an era of darkness पुस्तक किसने लिखी है जो बड़े पैमाने पर औपनिवेशिक भारत की गंभीर वास्तविकताओं का वर्णन करती है? Who wrote the book An Era of Darkness which extensively narrate the grim realities of colonial India? Shashi Tharoor, V S Naipaul, Chetan Bhagat, Salman Rushdie. An Era of Darkness किसकी बुक है ये? ये बुक है शशि थरूर की। फर्स्ट ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, केरल में थुम्बा प्रसिद्ध है क्योंकि, थुम्बा जो है केरला में क्यों फेमस है उसका रीजन बताना है। It has several tea gardens, it has backward, back water and lagoons, it is a rocket launching station, या फिर it has an Ayurvedic centre. Thumba famous है केरला में, ये क्या है? चाय का बागान है, जल खाड़ी है, लॉन्चिंग स्टेशन है या एक आयुर्वेदिक केंद्र है? तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा Thumba in Kerala is famous because it is a rocket launching station. ये क्या है? एक रॉकेट लॉन्चिंग स्टेशन है, ठीक है। नेक्स्ट है, वह प्रक्रिया है जिसमें अम्ल और क्षार मिलकर लवण और जल का निर्माण करते हैं। तो कौन सी प्रक्रिया है जिसमें एसिड और बेस दोनों रिएक्ट करके क्या बनाते हैं? सॉल्ट और वाटर बनाते हैं। डिस्टिलेशन, इलेक्ट्रोलिसिस, न्यूट्रलाइजेशन, हाइड्रोलिसिस। तो उस प्रोसेस का नाम बताना है हमें। तो कौन सी प्रोसेस है जिसमें अम्ल और क्षार मिलकर लवण और जल का निर्माण करते हैं? तो वो है न्यूट्रलाइजेशन, यानी कि उदासीनीकरण की प्रक्रिया, ठीक है। पाचन के अंत में जारी ऊर्जा का रूप कौन सा होता है? जो एनर्जी रिलीज होती है at the end of the digestion, thermal energy, electric energy, kinetic energy या फिर केमिकल एनर्जी। पाचन के अंत में कौन सी ऊर्जा जो है होती है जारी? तो रिलीज होती कौन सी energy? Chemical energy. Chemical energy जो है रिलीज होती है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, मैगस्थनीज भारत आने वाले सबसे शुरुआती खोजकर्ताओं में से एक था, उसका संबंध किस देश से था? One of the earliest explorer who visited India was Megasthenes. Which country did he hail from? Spain, Italy, Greek, Egypt. कहाँ से आया था मैगस्थनीज? ग्रीक, यानी कि यूनान का रहने वाला था, ठीक है।
तो राइट आंसर ये हो जाएगा। अगला देखिए, मैगडेल, मैगडेलेना नदी दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी नदी घाटी में से एक है, यह किस देश से होकर बहती है? लार्जेस्ट रिवर है ये, लार्जेस्ट रिवर बेसिन है साउथ अमेरिका का। तो ये बताना है कि ये किस वहाँ पर कंट्री में जो है फ्लो होती है, ब्राजील में, कोलंबिया, चिली या फिर अर्जेंटीना, अर्जेंट, अर्जेंटीना। मैगडेलना नदी तो कहाँ से, किस देश से होकर बहती है ये? अर्जेंटीना से होकर बहती है। तो right answer Argentina, D option जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, अर्जेंटीना। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, किसने यह खोजा कि हर आठवें तत्व के गुण पहले के समान है? Who first discovered that every eighth element had properties similar to that of the first? Newland, Moseley, Dobereiner या मेंडलीव? तो किसने खोजा था कि जो आठवां तत्व है वो उसकी जो प्रॉपर्टीज है वो किसके सिमिलर है? फर्स्ट वाले के समान है, यानी कि पहले की प्रॉपर्टीज आठवें तत्व की प्रॉपर्टीज के बराबर हैं। तो आ, ये खोजा था न्यूलैंड ने। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन न्यूलैंड जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नीलगिरी पहाड़ियों के दक्षिणी छोर पर स्थित दर्रे को क्या कहते हैं? गुरान घाट दर्रा, मालसेस घाट दर्रा, पलक्कड़ की खाई या चोरला घाट दर्रा। नीलगिरी पहाड़ियों के दक्षिणी छोर पर पूछा है, जो दक्षिणी छोर पर स्थित है उस दर्रे को क्या कहते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा जो दक्षिणी छोर पर स्थित है उसे पलक्कड़ की खाई कहते हैं। हाँ, पलक्कड़ की खाई जो है ये दक्षिणी छोर पर स्थित है नीलगिरी पहाड़ियों के। ठीक है, अगला देखिए, ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाले पहले अभिनेता का नाम बताएं। लियोलन, Lionel Barrymore, Warner Baxter, Emil Jannings या चार्ली चैपलिन। फर्स्ट ऑस्कर जीतने वाले अभिनेता का नाम पूछा गया है, तो राइट आंसर हो जाएगा एमिल जेनिंग्स थे, जिन जो पहली बार ऑस्कर जीते थे, जिसने ऑस्कर पुरस्कार पहली बार जीता था। ठीक है, पुर्तगालियों ने गोवा को किस वर्ष अधिकृत किया था? 1610 ईस्वी, 1510 ईस्वी, 1540 या चौदह सौ पिचहत्तर पिछहत्तर। तो पूछा गया है कि पुर्तगालियों ने गोवा गोवा पर जो कब्जा था वो कब कर लिया था? तो देखिए, पुर्तगालियों ने गोवा पर कब्जा किया 1510 ईस्वी में, और आ, कब तक रहा उनका कब्जा पुर्तगालियों का गोवा पर? 1961, ठीक है, 19 दिसंबर 1961 तक। 19 दिसंबर 1961 को गोवा क्या हुआ था? स्वतंत्र हुआ था। ठीक है, लगभग चार सौ इक्यावन, चार सौ इक्यावन साल तक जो था पुर्तगालियों ने गोवा पर राज किया, यानी कि गोवा जो था पुर्तगालियों के नियंत्रण में था 451 साल तक। ठीक है, तो 1510 यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, लंदन में पहला गोलमेज सम्मेलन किस वर्ष आयोजित किया गया था? लंदन में पहला गोलमेज सम्मेलन बताना कि किस वर्ष हुआ था, 1930, 1923, 1907 या 1919। पहला गोलमेज सम्मेलन कहाँ हुआ था? लंदन में हुआ था। और ये कब हुआ था? 1930 में हुआ था। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर 1। ठीक है, देखिए अगला, निम्नलिखित में से किस वृक्ष की लकड़ी का प्रयोग कर्नाटक के शास्त्रीय संगीत में प्रयोग किए जाने वाले बड़े कर्षित तार के वाद्य यंत्र बनाने के लिए किया जाता है, जिसे बेबली वीणा, सरस्वती वीणा के नाम से जाना जाता है? तो ये पूछा गया है कि कौन से वृक्ष की लकड़ी है जो शास्त्रीय संगीत में यूज की जाती है तार के वाद्य यंत्र बनाने के लिए। चंदन की लकड़ी, कटहल की लकड़ी, सांगवान की लकड़ी या फिर अखरोट की लकड़ी। तो शास्त्रीय संगीत में तार के वाद्य यंत्र बनाने के लिए कटहल की लकड़ी का जो है यूज किया जाता है। ठीक है। What does the writ of mandamus means? We command, you may have the body, by what warrant या to be certified. Mandamus जो रिट होती है, मैंडेमस मीन यानी कि परमादेश, उस रिट का जो मतलब होता है वो पूछा गया है कि परमादेश का मतलब क्या होता है इनमें से। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है to be certified. To be certified ये किस उसके, अ, अ, रिट के अंदर आता है? उत्प्रेषण यानी कि सर्टियोरेरी, उत्प्रेषण के अंदर आता है। देन आता है बाय व्हाट वारंट, या पूछ सकता है बाय व्हाट अथॉरिटी किससे रिलेटेड है, किस रिट से, तो वो आता है अधिकार पृच्छा मीन्स को वारंटो के under. Then you may have the body, ये आता है हेबिस कॉर्पस, बंदी प्रत्यक्षीकरण, बंदी प्रत्यक्षीकरण। एंड वी कमांड होता है मैंडेमस यानी कि परमादेश। तो राइट आंसर यहाँ पे वी कमांड हो जाएगा। तो ये भी, ये चारों याद रखिए, इंपॉर्टेंट है। देखिए मैंडेमस वी कमांड हो गया, you may have the body habeas corpus हो गया, by what warrant quo warranto हो गया, और टू बी सर्टिफाइड ये क्या है, सर्टियोरेरी। ठीक है, चलिए अगला देखिए, समाजवाद का जयप्रकाश नारायण संग्रहालय कहाँ स्थित है? अमृतसर, नई दिल्ली, लखनऊ या वडोदरा। जयप्रकाश नारायण संग्रहालय पूछा है कहाँ पर है ये? ये है लखनऊ में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वर्ष को भारत के जनसांख्यिकीय इतिहास में वृद्ध विभाजन का वर्ष कहा जाता है? 1931, 1911, 1921 या 1951। तो भारत के जनसांख्यिकीय इतिहास में वृद्ध विभाजन का वर्ष कहा जाता है 1921 को, 1921 को। ठीक है, ओके, अगला देखिए, I T C Z में सी का क्या अर्थ है? कांस्टेंट, कन्वेक्शन, सर्कुलेशन या कन्वर्जेंस। सी का मीनिंग बताना है I T C Z में। तो देखिए इसकी फुल फॉर्म क्या होती है। I T C Z होता है इंटर ट्रॉपिकल, I T से बन गया इंटर ट्रॉपिकल, जेड से बन जाएगा जोन और सी से क्या बनेगा convergence, inter tropical convergence zone. तो फोर्थ ऑप्शन कन्वर्जेंस जो है सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट है, इनमें से कौन सी कथाएं अजंता गुफा की चित्रकारी और मूर्तिकलाओं से संबंधित है? पेंटामेरोन कथाएं, पंचतंत्र की कथाएं, हितोपदेश कथाएं या फिर जातक कथाएं। तो कौन सी कथा है जो अजंता गुफा की चित्रकारी और मूर्तिकला से रिलेटेड है? तो कौन सी कथा कहा जाता है उन्हें? जातक की कथाएं कहा जाता है, या कह लीजिए जातक कथाएं कहा जाता है। ठीक है, निम्नलिखित में से किसने रिवॉल्यूशन 2020 पुस्तक लिखी है? रूपा पई, अरविंद केजरीवाल, देवदत्त पटनायक या चेतन भगत? रिवॉल्यूशन 2020 किसकी बुक है ये, किसने लिखा है इसे? चेतन भगत ने लिखा है। ठीक है, ऑप्शन नंबर 4। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा मंत्रालय बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की पहल से संबंधित नहीं है? नहीं है बताना, जो उससे रिलेटेड नहीं है। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, ग्रामीण विकास मंत्रालय, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय, मानव संसाधन विकास मंत्रालय। तो जो बे, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना से संबंधित नहीं है, देखिए महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भी रिलेटेड है, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय भी और मानव संसाधन विकास मंत्रालय भी। जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ से संबंध नहीं रखता वो है ग्रामीण विकास मंत्रालय। तो राइट आंसर हो जाएगा ग्रामीण विकास मंत्रालय। ठीक है, चलिए अगला, 1919 में निम्नलिखित में से कौन सी घटना है जो नहीं हुई थी? रोलेट एक्ट पारित किया गया था, बंगाल का विभाजन हुआ था, मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार की घोषणा की गई थी, जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। तो वो घटना बतानी है जो 1919 में नहीं हुई थी। तो रोलेट एक्ट पारित किया गया 1919 में, मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार की घोषणा भी की गई 1919 में, जलियांवाला बाग 13 अप्रैल 1919 में हुआ अमृतसर में। ठीक है, तो कौन सी घटना जो 1919 में नहीं हुई? बंगाल का विभाजन। कब हुआ था बंगाल का विभाजन? 1906 में हुआ था। तो राइट आंसर हो जाएगा बंगाल का विभाजन। ठीक है, अगला देखिए, ब्रिटिशों के साथ अलीनगर की संधि पर किसने हस्ताक्षर किए थे? अलीवर्दी खान, मीर जाफर, मीर कासिम, सिराजुद्दौला।
ब्रिटिश, ब्रिटिश जो थे उनके साथ अलीनगर की संधि जो हुई थी उस पर किसने हस्ताक्षर किए थे? सिराजुद्दौला ने। ठीक है, सिराजुद्दौला ने जो था अलीनगर की संधि पर हस्ताक्षर किए थे। क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछ सकते हैं कि सिराजुद्दौला और ब्रिटिश के बीच आ, कौन सी संधि हुई थी, तो अलीनगर की संधि हुई थी। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, भारत के संविधान में किस संशोधन के अंतर्गत वस्तु एवं सेवा कर लगाया जाता है? यानी कि जो जीएसटी है वो किस संशोधन के अंतर्गत लगाया जाता है? सत्तानवे संशोधन, एक सौ एकवां, निन्यानवे या एक सौ तीन? तो कौन सा आ, संशोधन है? एक सौ एकवां संशोधन है। सेकेंड ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस नदी को वैदिक काल में पुरुषणी के नाम से जाना जाता था? चिनाब, सतलुज, व्यास या रावी? पुरुषणी के नाम से बताना है कि किस रिवर को जाना जाता था। तो देखते देखिए, चिनाब को पहले किस नाम से जानते थे? आस्किनी नाम से जाना जाता था, आस्कनी। ठीक है, सतलज को किस नाम से जानते थे? शतुद्री के नाम से जाना जाता था, शतुद्री। व्यास को जानते थे विपाशा के नाम से, विपाशा। और रावी को जाना जाता था पुरुषनी के नाम से। ठीक है, तो करेक्ट कौन सा हो जाएगा? Option number four, Ravi. Okay, next देखिए, उत्तरायण का त्योहार विशिष्ट रूप से किस राज्य में मनाया जाता है? झारखंड, गुजरात, उत्तर प्रदेश या केरल? उत्तरायण जिसे मकर संक्रांति भी बोला जाता है, मकर संक्रांति को ही उत्तरायण बोलते हैं। कब आती है, कब आती है मकर संक्रांति? फोर्टीन्थ जनवरी को। ठीक है, और इसे उत्तरायण कहाँ पर कहा जाता है? गुजरात में कहा जाता है। और ये विशेष रूप से जो त्योहार मनाया जाता है कहाँ पर मनाया जाता है? गुजरात में मनाया जाता है। ठीक है, ओके, आगे देखिए, क्याइक हती यो पगोडा कहाँ स्थित है? नेपाल, भूटान, श्रीलंका या म्यांमार? क्याइक हती यो ये कहाँ पर है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा ये है म्यांमार में, फोर्थ ऑप्शन म्यांमार में है ये। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी किताब आर के नारायण द्वारा नहीं लिखी गई है? Swami and friends, Malgudi days, the guide या जंगल बुक? तो उस बुक का नाम बताना है जिसे आर के नारायण ने नहीं लिखा है। तो ये क्वेश्चन देखिए यहाँ से जो सीधा पूछा जाता है, मालगुडी डेज पूछी जाती है कि किसकी बुक है, तो आर के नारायण की बुक है। द गाइड किसकी बुक है? आर के नारायण की बुक है। Swami and friends R K Narayan की बुक है। जंगल बुक जो है ये आर के नारायण की नहीं है। किसकी बुक है जंगल बुक? रुडयार्ड किपलिंग की। ठीक है, रुडयार्ड किपलिंग। ठीक है, जंगल बुक जो है इसकी बुक, मतलब इन्होंने जो है इसे लिखा है रुडयार्ड किपलिंग ने। तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, क्रिस्टियन बर्नार्ड किस लिए प्रसिद्ध हैं? विश्व की पहली परखनली शिशु यानी कि टेस्ट ट्यूब बेबी को जन्म देने के लिए, क्लोनिंग करने के लिए, या हार्ट ट्रांसप्लांट करने के लिए, या फिर लघुगणक की तालिकाओं का पहला प्रकाशन करने के लिए। क्रिश्चियन बर्नार्ड किस लिए फेमस हैं? तो क्या किया था क्रिश्चियन बर्नार्ड ने? सबसे पहले विश्व का पहला मानव हृदय प्रत्यारोपण, मतलब फर्स्ट जो था हार्ट ट्रांसप्लांट जो था किसने किया था? क्रिश्चियन बर्नार्ड ने। तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, भारत के संविधान का अनुच्छेद अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख करता है। यानी कि कौन सा अनुच्छेद है जो अनुसूचित क्षेत्रों और जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख करता है? 244 2, 222 2, 244 1 या 222 1। तो बताइए कौन सा अनुच्छेद हो जाएगा? 244 1। ठीक है, थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट है 93 डिग्री पूर्वी देशांतर और 27 डिग्री उत्तरी अक्षांश के बीच समुद्र तल से 530 मीटर ऊंचाई पर स्थित राज्य की राजधानी का नाम बताइए। पटना, ईटानगर, दिसपुर या हैदराबाद। ओके, तो पहले हमें इस राज्य का पता होना चाहिए कि जो सतानवे डिग्री पूर्वी देशांतर और 27 उत्तरी अक्षांश के बीच समुद्र तल से 530 मीटर ऊंचाई पर स्थित राज्य कौन सा है? अरुणाचल प्रदेश है। और अरुणाचल प्रदेश की राजधानी कौन सी होती है? ईटानगर होती है। तो सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा ईटानगर। ठीक, which of the following is a beach in Goa? इनमें से कौन सा बीच है जो कि गोवा में है? कुडले, मरीना, पेलोलम या वर्कला? इनमें से अब बताना है कि कौन सा है जो कि गोवा में है। कुडले बीच कहां पर है? कुडले बीच है कर्नाटक में। ठीक है, मरीना बीच कहां पे है? चेन्नई में। उसके बाद पेलोलम है, पेलोलम कहां पर है? गोवा में है। ठीक है, और वर्कला, वर्कला कहां पर है? केरल में है। और वर्कला को जो है एक और नाम से पूछा जाता है, ये पापनासम बीच। ठीक है, पापनासम बीच के नाम से भी आ सकता है। तो ये पापनासम को ही वर्काला बीच भी कहा जाता है और ये है केरल में। तो क्वेश्चन पूछा गया था कि कौन सा बीच है गोवा में, तो वो है पेलोलम। ठीक है, पेलोलम है गोवा में। नेक्स्ट देखिए, डैश फीफा विश्व कप का पहला मेजबान देश था। तो कौन सा था जो कि फीफा विश्व कप का पहला मेजबान, मतलब सबसे पहला जो वर्ल्ड कप हुआ वो किस देश में हुआ था फीफा का? उरुग्वे, ब्राजील, फ्रांस या इटली। फीफा की फुल फॉर्म भी पूछी जाती है तो federal international D E football association. ठीक है, नेशनल लिखा है।
तो कौन सा था विश्व का पहला मेजबान देश जहां पे पहला फीफा वर्ल्ड कप हुआ था? तो वो था उरुग्वे। उरुग्वे में जो था पहला फीफा वर्ल्ड कप हुआ था। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक फ्रांसीसी युद्ध स्मारक आर्क डे ट्रायम्फ के समान है? Char Minar, India Victoria Memorial, India Gate या गेटवे ऑफ इंडिया। तो बत, पूछा गया कि कौन सा जो है फ्रांसीसी युद्ध स्मारक आर्क डे ट्रायम्फ के स, आ, समान है। हमें बताना है कि ये फ्रांसीसी युद्ध स्मारक दिया है आर्क डे ट्रायम्फ, इस मतलब इसके समान भारत का कौन सा स्मारक है? तो वो है इंडिया गेट। ठीक, दालचीनी मसाला मूलतः कहाँ का है? मलेशिया, भूटान, श्रीलंका या अफगानिस्तान। तो दालचीनी एक मसाला है, ये कहाँ का है ये पूछा गया है। तो दालचीनी मसाला जो है ये कहाँ का है? श्रीलंका का है। ठीक, पहली विंबलडन चैंपियनशिप कब आयोजित की गई थी? 1884 में, 1877, 1896 या 1863। पहली विंबलडन चैंपियनशिप कहां पर आयोजित की गई थी? सॉरी कब आयोजित की गई थी? 1877 में आयोजित की गई थी। ठीक है, अगला देखिए, नेक्स्ट देखिए, पानी के द्वारा ऊपर की तरफ लगाया गया बल क्या कहलाता है? What is the upward force exerted by water called? Density, buoyant force, gravitation या फिर फ्रिक्शन। तो पानी के द्वारा ऊपर की तरफ जो बल लगता है उसको क्या कहते हैं? ब्यूयंट फोर्स, उत्प्लावक बल जो है उसको कहा जाता है। ठीक है, चौथी शताब्दी की शुरुआत में गुप्तों ने डैश में एक छोटा सा साम्राज्य स्थापित कर लिया था। At the beginning of the fourth century CE the Guptas established a small kingdom in Vatapi, Magadh, Malwa, Awadh. तो कहां पर जो है गुप्तों ने जो है स्मॉल किंगडम एस्टेब्लिश किया था? मगध में। ठीक है, तो राइट आंसर यहां पे हो जाएगा मगध। नेक्स्ट देखिए, मेजिनी का संबंध किस संगठन से था? Mazzini was associated with which organisation? Red Army, Carbonari, Filiki Hetairia या डाइट। मेजिनी हमने पढ़ा यंग सोसाइटी की स्थापना जिसने की थी वो कौन था? मेजिनी ही था। 1831 में उसकी स्थापना हुई थी। तो अब ये बताना है कि वो किस संगठन का जो है सदस्य था। तो देखिए एक सीक्रेट सोसाइटी हुआ, हुआ करती थी कार्बोनेनी, मेजिनी जो था उससे रिलेटेड, मतलब उनका संबंध जो था उससे था, कार्बोनरी। ठीक है, रूस में जार का अर्थ क्या होता है? पीने का बर्तन, पानी रखने का मिट्टी का पात्र, रूस का सामंत या रूस का सम्राट। रूस में जार का अर्थ बताना है क्या होता है। जार क्या होता था? जो आ, राजा होता था वहां का, जो सम्राट होता था उसको जो है जार कहा जाता था। ठीक है, तो रूस का सम, सम्राट, रशियन एम्परर।
ओके, नेक्स्ट देखिए, what was the nature of Hoa Hoa movement. Hoa Hoa आंदोलन किस प्रकृति का था? एक क्रांतिकारी आंदोलन यानी कि रिवोल्यूशनरी मूवमेंट था, या फिर रिलीजियस मूवमेंट था, साम्राज्यवादी समर्थक आंदोलन मींस इंपीरियलिज्म सपोर्टिंग मूवमेंट, या फिर इंटेलेक्चुअल मूवमेंट। क्या था होआ हुआ आंदोलन? तो देखिए होआ हुआ आंदोलन की अगर बात करें तो ये हुआ था 1939 में, ठीक है, 1939 में हुआ था। और ये, ये जो था एक बुद्धिस्ट रिलीजियस मूवमेंट था, बुद्धिस्ट रिलीजियस मूवमेंट, ये भी याद रखिए। तो रिलीजियस मूवमेंट धार्मिक आंदोलन था ये, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन बी जो है सही हो जाएगा। भारत में खिलाफत आंदोलन कब शुरू हुआ था? 1920, 22, 24 या 26? खिलाफत आंदोलन, तो देखिए खिलाफत आंदोलन शुरू हुआ था 1919 में और कब तक चला? 1924 तक चला था, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पे 1920 हो जाएगा। खिलाफत आंदोलन कब शुरू हुआ था? 1920 में, ठीक है। नेक्स्ट है 1917 ईस्वी में भारत में पहला जूट मिल किस शहर में स्थापित हुआ था? Kolkata, Delhi, Mumbai, Patna. In which of these cities was the first jute mill established in 1971? पहला जूट मिल भारत में किस शहर में स्थापित हुआ था? कलकत्ता, Delhi, मुंबई, पटना। तो कलकत्ता में जो था पहला जूट मिल जो था शुरू हुआ था, फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है। पूंजीपति वर्ग के द्वारा किस वर्ग का शोषण हुआ? Which class was exploited by the capitalist class? श्रमिक वर्ग यानी कि लेबर क्लास, मिडिल क्लास या, आ, peasant class, all of the above. तो जो पूंजीपति वर्ग थे उन्होंने जो है श्रमिक वर्ग, मध्यम वर्ग और कृषक वर्ग तीनों का ही शोषण किया था। तो ऑल दी अबव जो है यहाँ पे सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी, ठीक है। प्राचीन काल में किस स्थल मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता था? सूती मार्ग, रेशम मार्ग, उत्तर पथ, दक्षिण पथ। In ancient time, time by which road route trade was conducted between Asia and Europe? तो एशिया और यूरोप के बीच, व्यापार किस रूट से होता था? सिल्क रूट से होता था, यानी कि रेशम मार्ग से होता था। बी ऑप्शन, रेशम मार्ग। गुटेनबर्ग ने सर्वप्रथम किस पुस्तक की छपाई की थी? Which was the first book published by Gutenberg? Quran, Gita, हदीस, बाइबल। तो ये सारे क्वेश्चन जो है एनसीईआरटी के हैं, ये सारे जो है मैंने आपको करवाए हैं इलेवन ट्वेल्थ नाइन टेंथ में, ओके। तो सब कुछ हमने किया हुआ है वहाँ पे। तो गुटेनबर्ग ने सबसे पहले, सर्वप्रथम जिस पुस्तक की छपाई की थी उसका नाम क्या था? बाइबल, ठीक है। और ये की थी उन्होंने 1456, 1456 में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रपिता के नाम से किसे जाना जाता है? Who is known as the father of nation? Rajaram Mohan Roy, Mahatma Gandhi, Dada Bhai, Bharatendu Harishchandra. Okay, बहुत इजी क्वेश्चन है, महात्मा गांधी जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, कौन सा सामाजिक वर्ग बुद्धिजीवी वर्ग के रूप में उभर कर आया? उद्योगपति वर्ग, पूंजीपति वर्ग, श्रमिक वर्ग या मध्य वर्ग? पूछा गया है कि which social class emerged as the intellectual class. तो कौन सा बुद्धिजीवी वर्ग के रूप में उभर कर आया था जो सामाजिक वर्ग, वो था मिडिल क्लास यानी कि मध्य वर्ग। डी ऑप्शन जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट देखिए, जब हम लैंगिक विभाजन, लैंगिक विभाजन यानी कि जेंडर डिस्क्रिमिनेशन की बात करते हैं तो उसका मतलब क्या होता है? स्त्री और पुरुष के बीच जैविक अंतर, समाज द्वारा स्त्री और पुरुषों को दी गई असमान भूमिकाएं, बालक और बालिकाओं की संख्या का अनुपात, लोकतांत्रिक व्यवस्था में महिलाओं को मतदान का अधिकार न मिलना। तो यहाँ पे पूछा गया है कि जेंडर डिस्क्रिमिनेशन क्या होता है। इंग्लिश में भी पढ़ लीजिए, biological difference between man and women, unequal status of man and women given by society, ratio of boys to girl या voting right not given to female in democratic system. लैंगिक विभाजन, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन का मतलब क्या है? सोसाइटी यानी कि समाज के द्वारा स्त्री और पुरुषों को एक समान न समझना। ठीक है, तो आप कह सकते हैं unequal status of man and women given by society. ठीक है, नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन संघ राज्य की विशेषता नहीं है? लिखित संविधान, इकहरी शासन व्यवस्था, शक्तियों का विभाजन, सर्वोच्च न्यायालय। Which of the following is not the characteristics of federal state? Written constitution, power distribution, unitary system of government, supreme court. तो जो फेडरल स्टेट की कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है वो बतानी है। तो देखिए फेडरल स्टेट्स की कैरेक्टरिस्टिक्स हम देखें तो क्या क्या है? रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, लिखित संविधान भी है, उसके अलावा कठोर और लचीला संविधान, थर्ड जो है वो है सर्वोच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट भी है, फोर्थ है पावर डिस्ट्रीब्यूशन, केंद्र और राज्य के बीच में शक्तियों का जो विभाजन है वो भी क्या है, संघ राज्य की विशेषता है। फिर बचा यहाँ पे यूनिटरी सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट यानी कि इकहरी शासन व्यवस्था। ये संघ राज्य की विशेषता नहीं है, ये कैसे शासन की व्यवस्था है, एकात्मक जो शासन है उसकी विशेषता है। तो एकात्मक शासन की विशेषता है ये, ना कि संघ राज्य की। तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे सही होगा, इकहरी शासन व्यवस्था। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, बिहार में संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? ओके, ये आ, तो राइट आंसर देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, जयप्रकाश नारायण ने जो था बिहार में संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व, नेतृत्व जो था किया था। इनमें से कौन सी एक बात लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के अनुरूप नहीं है? Which one of the following statement is not consistent with democratic system? कानून के समक्ष समानता, स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव, उत्तरदायी शासन व्यवस्था, बहुसंख्यकों का शासन। तो कौन सी जो डेमोक्रेटिक सिस्टम से रिलेटेड नहीं है? तो इक्वालिटी बिफोर लॉ ये भी है, रिस्पॉन्सिव गवर्नमेंट सिस्टम भी है, फ्री एंड फेयर इलेक्शन भी है, लेकिन बहुसंख्यकों का शासन, मेजोरिटी रूल्स ऐसा नहीं है। तो डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। ओके, भारत एक लोकतांत्रिक राज्य है, निम्नलिखित में से यह किस में घोषणा की गई है? प्रीमेबल, लेसन, लॉ बुक या सिविक्स? तो भारत एक लोकतांत्रिक राज्य है ऐसा किस में कहा गया है? प्रस्तावना में कहा गया है। तो प्रीमेबल जो है यहाँ पे ठीक हो जाएगा, प्रीएम्बल। किस लोकसभा चुनाव के बाद महिलाओं की भागीदारी 10% से अधिक हो गई है? After which Lok Sabha election female participation increased to more than 10%? सोलहवीं लोकसभा, पंद्रहवीं लोकसभा, सत्तरवीं या बीसवीं लोकसभा? तो राइट आंसर हो जाएगा सत्तरवीं लोकसभा के बाद जो है फीमेल का जो पार्टिसिपेशन है, महिलाओं की जो भागीदारी है वो 10% से ज़्यादा हो गई है। ठीक है, सोलहवीं लोकसभा में ये कम था, लेकिन 17 में जो था ये 10% से अधिक हो गया है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय दल है? जनता दल, लोक जनशक्ति पार्टी, डीएमके, भारतीय जनता पार्टी। तो इजी है ये, नेशनल पार्टी बतानी है तो कौन सी है? अगर देखें हम तो इंडिया में टोटल कितनी नेशनल पार्टी है? 8 नेशनल पार्टी हैं। कौन कौन सी है नाम भी पता होने चाहिए। तो देखिए सबसे पहले आता है ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस, तो ये हमने किए हुए हैं इलेवन ट्वेल्थ में जो पॉलिटी की थी कि कौन कौन सी पार्टी आती है नेशनल पार्टी में। तो ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस है। सेकंड पे अगर आप करेंगे तो बहुजन समाज पार्टी है, ठीक है, बीजेपी, बीजेपी है, सीपीआई है, सीपीआई एम है, आईएनसी है, एनसीपी है, एनपीपी है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारतीय जनता पार्टी। ठीक, नेक्स्ट देखिए, लोकतंत्र का प्राण किसे कहा गया है? Which is following is called the soul of democracy? Political parties, social parties, humanitarian party या सिटीजन पार्टी। किस दल को जो है लोकतंत्र का प्राण कहा गया है? तो किसे कहा गया लोकतंत्र का प्राण? पॉलिटिकल पार्टीज, राजनीतिक दल को जो है लोकतंत्र का प्राण यानी कि सोल ऑफ डेमोक्रेसी कहा गया है। भारत में संघ एवं राज्यों के बीच अधिकारों का विभाजन कितनी सूचियों में हुआ है? By how many list power has been distributed between union and state in India? 3, 2, 1 and 4। कितनी सूचियों में जो है अधिकारों का विभाजन हुआ है? तो 3 सूची में हुआ है। कौन कौन सी सूची है? संघ सूची है, ठीक है, राज्य सूची है, ये means union list, state list और कंकरेंट लिस्ट मीन्स समवर्ती सूची। तो 3 सूचियों में जो है विभाजन किया गया, तो फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा 3।
ओके, नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में कौन है जो लोकतंत्र में रंग भेद के विरोधी नहीं थे? Martin Luther King, Mahatma Gandhi, Olympic धावक टोनी स्मिथ और जॉन कॉर्लेस, जेड गुडे। तो यहाँ पे पूछा है लोकतंत्र में जो रंग भेद के विरोधी नहीं थे पूछा है। देखिए Martin Luther King, Mahatma Gandhi, Tony Smith और जॉन कॉर्लेस, इन्होंने जो था क्या किया था, रंग भेद, जो आ, रंग के आधार पर जो है भेदभाव जो किया जाता है उसका विरोध किया था तीनों ने ही, लेकिन जेड गुडी जो थी ये नहीं है। ठीक है, डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। जिस देश का राष्ट्रीय आय अधिक होता है वह देश कैसा कहलाता है? अनडेवलप्ड, डेवलप्ड, अंडर डेवलप्ड या नन ऑफ दिस। तो जिस देश का राष्ट्रीय आय, नेशनल इनकम अधिक होती है, the country which high, which with high national income is known as developed country. ठीक है, विकसित देश कहलाता है। भारत के किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? Which state of India was the highest per capita income? Bihar, Haryana, Punjab, Goa. प्रति व्यक्ति आय जो सबसे कम पूछी जाए तो वो है बिहार की, और सबसे ज्यादा पूछी जाए तो वो है गोवा की। ठीक है, डी ऑप्शन। चलिए अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन मुद्रा का कार्य नहीं है? Which of the following is not a function of money? जो मनी का कार्य नहीं है, medium of exchange, measure of value, production, store of value. तो देखिए मनी का जो काम नहीं है, मीडियम ऑफ एक्सचेंज, ठीक है, बिल्कुल है, विनिमय का माध्यम है, मेजर ऑफ वैल्यू मूल्य का मापक भी है और प्रोडक्शन के लिए भी यूज होता है। Okay, but store of value जो है इसका फंक्शन नहीं है, तो right answer store of value जो है सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, मूल्य संचय। ठीक, नेक्स्ट देखिए, भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? Which is the central bank of India? Reserve Bank of India, क्षेत्रीय ग्रामीण bank, State Bank of India, Punjab National Bank. Bharat का केंद्रीय बैंक कौन सा है? Which is the central bank of India? तो कौन सा है? State Bank of, sorry, Reserve Bank of India, RBI, RBI, Reserve Bank of India जो है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया है। नेक्स्ट देखिए, आग से जलने की स्थिति में किस प्राथमिक उपचार की आवश्यकता है? ठंडा पानी डालना चाहिए, गर्म पानी, अस्पताल पहुंचना है, इनमें से कोई नहीं। तो आग से अगर आप जल जाती हैं तो उस स्थिति में प्राथमिक उपचार क्या है? ठंडा पानी डालना चाहिए। ठीक है, प्योर कोल्ड वाटर। निम्नलिखित में से कौन मानव जनित आपदा है? सांप्रदायिक दंगे, आतंकवाद, महामारी, उपयुक्त सभी। तो मैन मेड डिजास्टर बताना है, तीनों ही मैन मेड है, ऑल दी अबव जो है सही हो जाएगा। कम्युनल रेट, टेररिज्म और एपिडेमिक, ऑल दी अबव जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, तो आज जो है हमने इस वीडियो में टोटल 70 क्वेश्चन किए हैं। आप अपना स्कोर चेक कर सकते हैं कि कितने क्वेश्चन जो है आप सही कर पाए हैं। ओके, नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे हम mock test number 20। Thank you so much. अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.